अस्सलाम वालेकुम and welcome back to the another new video. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बेबी फेयर होने के लिए ड्यूरिंग pregnancy वो कौन से फ्रूट्स हैं जो माँ को खाना चाहिए। तो वो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं which fruit is good for fair baby during pregnancy. One such fruit is papaya, rich in enzy enzymes like papain. It can make your skin radiant and healthy. However, this does not necessarily mean that your child will have a fairer complexion. Other fruit that may help in um, achieving a lighter skin tone including orange and lemons and strawberries. तो पपाया ये मत खाइएगा आप, अगर अर्ली pregnancy में खा रहे हैं तो पपाया अवॉइड कर दीजिए बिकॉज़ ये हीट होता है, इसके वजह से कहीं कोई प्रॉब्लम ना हो। तो मैं तो रिकमेंड करूँगी कि पपाया जो ओल्ड वाइफ्स होते हैं वो खाने को मना करते हैं बिकॉज़ नाइन मंथ में इसको खाने से आपके लेबर पेन स्टार्ट होते हैं, ऐसा कहा जाता है। तो अगर आप अर्ली pregnancy यानी फर्स्ट ट्राइमेस्टर सेकेंड ट्राइमेस्टर में खा रहे हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करती हूँ ना खाएं। अगर आप खाना चाहते भी हैं तो अपने डॉक्टर से एक बार इस बारे में डिस्कस करें और इसके बारे में पूरी जानकारी हासिल करें। अगर डॉक्टर आपको यस कहते हैं तो ही आप इसको खाने की कोशिश करें, वरना ना खाएं। ये हीट होता है, इससे फिर आपकी pregnancy में कुछ कॉम्प्लिकेशन ना हो, बस यही चाहती हूँ कि मैं फिर एक बार कहूँगी आपको अगर कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज़ मत खाइएगा। और वैसे भी इसे बहुत ज़्यादा हीट माना जाता है तो प्लीज़ फर्स्ट और सेकंड ट्राइमेस्टर में इसको अवॉइड ही करें। और ज़्यादा हो सके तो डॉक्टर से एक बार कंसर्न के टाइम डॉक्टर विज़िट करते हैं ना, तब इसके बारे में पूछे कि आप पपाया खा सकते हैं। तो अगर डॉक्टर हाँ कहते हैं तो बिल्कुल थोड़ी क्वांटिटी में एक या दो बाइट ही लेना। और ज़्यादा जो खाने को रिकमेंड करूँगी वो ऑरेंज और स्ट्रॉबेरी और लेमन, बिकॉज़ इसमें होता है जो अदर फ्रूट्स से ज़्यादा स्किन टोन जो आपकी बेबी की है वो फेयर करने की इसमें खूबियाँ पाई जाती है, जिस वजह से इसको खाने में ज़्यादातर आपके बेबी को फ़ायदे मिलते हैं। और डॉक्टर भी कहते हैं कि अनार, ऑरेंज, लेमन, स्ट्रॉबेरी और कोकोनट वाटर और कच्चा नारियल और बहुत सारी चीज़ें जिससे खाने से आपके बेबी की स्किन जो है वो फेयर होती है, बेबी हेल्दी होता है और बेबी के बोन्स स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो कोशिश करिए ज़्यादातर फ्रूट और फ्रूट जूस खाएं, या नाश्ते में एक गिलास जूस ले लिए या फिर चार बजे स्नैक टाइम पे एक गिलास फ्रूट जूस ज़रूर से लीजिएगा। इससे आप हेल्दी रहेंगे, बेबी हेल्दी होगा, उसकी स्किन जो है वो एकदम फेयर ग्लो करेगी और माँ हेल्दी तो बच्चा हेल्दी, और फिर आपकी नॉर्मल डिलीवरी अचीव होने में आपको भी बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे।
Fruits is should must important होते हैं एक प्रेग्नेंट लेडी के लिए बिकॉज़ बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है बिकॉज़ हर एक वीक हर एक मंथ में माँ को और बेबी को ग्रो होने में माँ को बहुत सारी चीज़ें खानी पड़ती हैं जिससे बेबी उसका अच्छे से ग्रो हो, उसको हर एक चीज़ें, हर एक फल, एक फ्रूट के उसको जो न्यूट्रिशन जो भी है वो उस तक पहुँचे। और आप कोशिश करें, अगर आप फेयर और गोरा बेबी चाहते हैं तो एक गिलास दूध ज़रूर लीजिएगा केसर के साथ, वो भी फोर्थ या फिफ्थ मंथ से। और ऑरेंज खाइए, ऑरेंज जूस पीजिएगा, लेमन वाटर शिकंजी जिसे कहते हैं वो ज़रूर ट्राई करिएगा वीक में एक या दो बार। और स्ट्रॉबेरीज़ भी खाइएगा, इसके आपको फ़ायदे ज़रूर मिलेंगे इंशाल्लाह। कोशिश करें हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए। Happy pregnancy and safe pregnancy, stay.